वागबारस दिपावली के दोरान मनाया जाने वाला एक शुप दिन है वागबारस से भाई दूज तक दिवाली पाँच दिनों तक चलती है वागबारस दिपावली का पहला दिन माना जाता है और ये दिन गाई की पूजा को समर्पित होता है इस दिन श्रीवललब भगवान दत्तात्रे के अवतार कृष्णा नदी में गायब हो गए थे कुछ स्थानों पर इसे गुरू या गौवस सिद्वादशी के नाम से भी जाना जाता है कौशब्द एक गाय को दर्शाता है जबकी वस सशब्द एक बच्रा दर्शाता है भागबारस को गाय पूजा का त्योहार मानते है क्योंकि गायों का इंसानों की जिंदगी में महत्व पूर्ण स्थान है वागबारस अश्वीन माह के कृष्ण पक्ष के बारवे दिन मनाया जाता है और इसे गौवत स्थ्वादशी, नंदीनी व्रत, वागबारस और वासु बारस के नाम से भी जाना जाता है इस दिन सभी भक्त गायों की पूझा करते है और अनाजिया खांस खिलाते है गायों की पूझा करने की परंपरा कामधेनु के अस्तित्व के बाद आई जो व्यक्ति की पाच इच्छाओं को पूरा करती थी कामधेनु में से एक गाय नंदा ने समुद्र मन्थन के दोरान एक महत्वपूर्ण भूमिकानी भाई और तब से लोग गाय की पूझा करने लगे जिसके बाद ये दिन भाग बारस के नाम से प्रसिद्ध हुआ अब खबरों से लगातार अपडेट रहना हुआ असान बी आरजी न्यूज आपके मोबाईल स्क्रीन पर आज ही बी आरजी न्यूज की मोबाईल एब गूगल प्ले स्टोर और एब स्टोर से डाउनलोड करें और खबरों से लगातार जुडे रहें